नमस्कार। दीपावली से पहले आपके जीवन में कुछ बढ़िया होने वाला है। आपको साक्षात मां लक्ष्मी का आशीर्वाद मिलने वाला है। भगवान विष्णु की कृपा आप पर बरसने वाली है और आप ऐसा भी कह सकते हैं कि आपके जीवन की तमाम परेशानियों का अंत होने वाला है। हम बात कर रहे हैं मेष राशि की और ये कुंडली है आपके समक्ष। यहाँ पर गुरु राहु एक जगह पर बैठे हैं, लग्न में शनि ग्यारहवें भाव में, केतु आपके सप्तम भाव में। जैसे ही 2023 शुरू हुआ, सबने ये गाना शुरू कर दिया कि पैसा आने वाला है, खुशियां आने वाली हैं। ये बात सही है कि कुछ लोगों के जीवन में पैसा आया भी, खुशियां आई भी, लेकिन अधिकतर लोगों के जीवन में नहीं आई। क्यों नहीं आई? क्योंकि साल शुरू हुआ, थोड़ी बहुत खुशियां मिली, जब खुशियों का मजा लेने का टाइम आया तो गुरु और राहु का चांडाल दोष बन गया। अब गुरु लग्न में बैठे हैं लेकिन राहु के साथ बैठे हैं, तो जो हमें मेहनत के फल मिलने चाहिए वो मिले ही नहीं। मेहनत जरूर हुई, ऐसा नहीं कहेंगे कि मेहनत नहीं करी, मेहनत तो खूब करी, लेकिन मेहनत का रिजल्ट नहीं मिला। अब राहु है एक राक्षस, राहु है सांप और गुरु है एक पवित्र ग्रह। तो राहु का जो सांप है ना, सांप का क्या काम होता है? सांप तो अपने बच्चों को भी खा जाता है। तो गुरु के शुभ प्रभावों को राहु का सांप खा गया। अब राहु केतु दोनों ही 18 महीने तक एक ही राशि में रहते हैं। शनि 30 वर्षों के बाद स्थान परिवर्तन करते हैं, गुरु 12 वर्षों के बाद करते हैं। तो ये चार ग्रह जो है ना बहुत महत्वपूर्ण हैं, क्योंकि लंबे समय तक एक ही घर में बैठे रहते हैं, एक ही घर पर इनका कब्जा होता है और ये हमारे जीवन में बहुत महत्वपूर्ण ग्रह है। जैसे गुरु अगर मेष राशि वालों के लिए देखें तो नवम के स्वामी हैं, भाग्य के स्वामी हैं, बारहवें घर के स्वामी हैं, मोक्ष भाव के स्वामी हैं। शनि को देखें तो शनि जो है दशम के स्वामी हैं, कर्म के स्वामी हैं, प्रॉफिट के भाव के स्वामी हैं। तो मेष राशि वाले संघर्ष कर रहे थे, मेष राशि वाले ये उम्मीद लगा के बैठे थे, जनवरी गई, फरवरी गई, मार्च गया, अप्रैल गया, सब गया, अब तो कुछ अच्छा होगा। होली भी बीत गई, देखते देखते अक्टूबर आ गया। लेकिन मैं आपको एक चीज बता दूं कि जो बीत गया सो बीत गया, उस पर मिट्टी डालिए। लेकिन नवंबर 2023 ये जो दीपावली का समय होगा ना, ये आपके लिए अच्छा होगा, जरूर अच्छा होगा। यहाँ से एक अच्छेपन की शुरुआत जरूर हो जाएगी। ऐसा नहीं है कि सब कुछ नवंबर में मिल जाएगा, लेकिन नवंबर से एक अच्छेपन की शुरुआत हो जाएगी। आपकी काफी चिंताएं, परेशानियों का अंत होगा। नवंबर माह में वक्त एक नई करवट लेगा। देवगुरु बृहस्पति नवम भाव यानी भाग्य भाव के स्वामी हैं, राहु के साथ बैठे हैं तो भाग्य का सपोर्ट नहीं मिल रहा। वर्तमान में लग्न में है, राजा की गद्दी पर बैठे हैं, लेकिन राहु का सांप उनको हिलने नहीं दे रहा है। लग्न में बैठा गुरु राजा के समान होता है, लेकिन राहु ने उसको बांध लिया है, गुरु को बांध लिया। जैसे लक्ष्मण जी को मेघनाथ ने नागपाश में बांध, नागपाश क्या था, नाग यानी कि सर्प, जैसे बांध लिया था तो लक्ष्मण जी बेहोश हो गए थे, वैसे ही आप समझ लें कि राहु ने गुरु को बेहोश कर दिया, गुरु के शुभ प्रभावों को खत्म कर दिया, गुरु को पीड़ित कर दिया, गुरु के जो क्षेत्र थे उन सब में जहर घोल दिया। अब राक्षस तो राक्षस है, राक्षस तो राक्षसी प्रवृत्ति दिखाएगा, बदमाश को कितना भी सुधार लो सुधरेगा नहीं। राहु बदमाश ग्रह है, गुरु एक सुंदर ग्रह है। शनि आपकी राशि के लिए सम ग्रह हैं, कर्म और लाभ के स्वामी हैं। अब देखिए 4 नवंबर से शनि भी मार्गी हो जाएंगे और 30 अक्टूबर से राहु और गुरु का दूरी हो जाएगी। अब गुरु अपने मेष राशि में रह जाएंगे, राहु छोड़कर चले जाएंगे उन्हें। अब ये देखिए नवंबर के महीने में आपकी कुंडली क्या बनेगी। नवंबर के महीने में यह है कुंडली कि गुरु अकेले लग्न में, राहु 12वें घर में, शनि 11वें घर में, वो भी मार्गी होकर 4 तारीख के बाद, केतु आपके हो गए छठे घर में। 30 अक्टूबर से आपके जीवन में जो बोझ था, आपकी जो छाती पर बोझ था, वो बोझ अब खत्म होने वाला है। 11वें भाव में स्वयं की राशि में बैठा हुआ ग्रह शुभ फलों की वर्षा करेगा, वो है शनिदेव। और शनि भी राजा हैं, गुरु भी राजा हैं, दो राजा आपको बलशाली बना देंगे। अब शनि के अंदर भी ताकत आ गई, गुरु के अंदर भी ताकत आ गई। 4 नवंबर से आपकी आमदनी बढ़ने वाली है। दीपावली से ठीक पहले आपके जीवन के सारे कष्ट मिटने वाले हैं। आपको घर का सुख, वाहन का सुख, कुंवारों को अमीर ससुराल का सुख, पति पत्नी की जो टेंशन थी वो खत्म, मकान बनाने के योग मिलेंगे, चालाकी से चतुरता से धन कमाएंगे, आपकी रुकी हुई मनोकामनाएं पूरी होंगी। जो मनोकामनाएं आपने सोची थी कि मुझे ये हो जाएगा, हुआ नहीं था, अब होगा। शनि की तीसरी दृष्टि लग्न पर होगी। इससे पहले वहां पर राहु भी बैठे हुए थे, राहु चिंता दे रहे थे, राहु के ऊपर जब शनि की दृष्टि थी तो टेंशन थी, और टेंशन तो इंसान जिसके जिसके सर पर टेंशन हो वो आदमी सही काम नहीं कर सकता, और घबरा जाता है। अब घबराहट, टेंशन खत्म, आलस दूर, और शनि की दृष्टि गुरु पर होगी तो गुरु पर शनि की कोई अशुभ दृष्टि का प्रभाव नहीं पड़ता। और ग्यारहवें भाव में जो ग्रह बैठा है वो शुभ ही फल देगा। तो अब डबल राजा का सुख मिलेगा, यानी कि एक राजा को दूसरे राजा का सपोर्ट मिल गया। अब आप लकी इंसान बन जाएंगे। आपके जीवन में कोई कलंक था, कोई परेशानी थी, कोई दिक्कत थी, कोई अपमान था आपके जीवन में, सब कुछ दूर हो जाएगा। किसी परेशानी में आप फंसे हुए थे, घिरे हुए थे, अब दूर हो जाएगा। सप्तम दृष्टि से क्या होगा? विदेशी धरती में जाने का सुख मिलेगा, शिक्षा का सुख मिलेगा, संतान से संबंधित परेशानियां, आपकी संतान मेहनत कर रही थी, संतान को तरक्की नहीं मिल रही थी, नौकरी नहीं मिल रही थी, शादी हो गई लेकिन संतान का सुख नहीं मिल रहा, गर्भपात हो रहा है महिलाओं का, या कंसीव नहीं कर पा रहे, डॉक्टरी चक्कर लग रहे हैं, संतान का सुख नहीं मिल रहा, संतान बिगड़ रही है, संतान को बुरी आदतें हैं, संतान को आप समझा रहे थे लेकिन आपकी संतान आपसे दूर भाग रही थी। अब आपकी संतान आपकी बात सुनेगी, आपकी संतान पढ़ाई में लिखाई में आगे जाएगी, आपकी संतान माता पिता का नाम रोशन करेगी, विदेश जा सकते हैं, विदेश में पढ़ सकते हैं, विदेश से लाभ उठा सकते हैं। शिक्षा का सुख, प्रेम संबंध, जहां पर प्रेमी प्रेम का लवर आपस में लड़ रहे थे, अब ये लड़ाई खत्म हो जाएगी। एक दूसरे में प्यार नहीं था, कमियां निकाल रहे थे कि तुमने ऐसा किया, तुमने ऐसा किया। अब प्यार में कमियां निकालना बंद करेंगे, अब प्यार में प्यार को ढूंढेंगे। अब रिश्तों में विश्वासघात नहीं होगा, अब रिश्तों में वफादारी आएगी। जब समय खराब था तो आप ऐसे रिश्तों में फंस गए जिस रिश्ते में फंसकर आपका जीना दूभर हो गया। अब उस बुरे रिश्ते से भी, उस बुरी संगत से भी आप निकलेंगे। अष्टम भाव पर दृष्टि होगी तो जीवन में जो शत्रु थे, वो शत्रु बीमारी भी हो सकती है, वो शत्रु कर्जा भी हो सकता है, वो शत्रु टेंशन भी हो सकती है, ये सब खत्म हो जाएंगी। शत्रु बाधा से मुक्त हो जाएंगे। राहु बारहवें में होंगे तो गुरु जो हैं, गुरु की राशि में होंगे राहु बारहवें घर में, तो अब जो गुरु आपके भाग्य भाव के स्वामी हैं वो भाग्य की मदद से आपको सब कुछ दिलवा देंगे। भाग्य से आपके रास्ते खुल जाएंगे। गुरु आपको धनवान, ज्ञानवान, संपूर्ण सुख भोगने वाला इंसान बना देंगे। राहु बारहवें घर में है तो राहु बारहवें घर में जाकर आपको विदेश का सुख, एमएनसी कंपनी में नौकरी, और आपका अगर व्यापार है तो ये व्यापार पूरी दुनिया में फैला सकते हैं। आप इस व्यापार को, इतना बड़ा व्यापार है तो इतना बड़ा कर सकते हैं, यानी व्यापार को अब बड़ा करने का वक्त आ गया, एक्सपेंड कर दीजिए व्यापार को।
राहु छलिया है, अब छलिया ग्रह हट गया है, अब रास्ते खुल गए हैं। गुरु धनवान बनाएंगे क्योंकि गुरु भी चांडाल दोष से मुक्त हो गए। अब मेहनत का जो रंग है वो दिखाई पड़ेगा, परिवार में खुशहाली होगी। गुरु पंचम पर दृष्टि डालेंगे तो विवाह के बाद संतान सुख, एक अच्छी संतान का जन्म होगा, योगकारी संतान। कहते हैं ना, संतान तो पैदा हो लेकिन ऐसी संतान पैदा हो जो माँ बाप का नाम रोशन करे। कुपुत्र नहीं सुपुत्र पैदा होगा, कुपुत्री नहीं सुपुत्री पैदा होगी अब आपके घर में। जो बच्चे कुपुत्र हो गए थे, जो बच्चे भटक गए थे, जो बच्चे नशे, जुए, सट्टेबाजी, शेयर मार्केट जैसी या जा, ये क्या कहते हैं, शॉर्टकट से पैसा कमाने में जो फंस गए थे, अब वो जो उनकी बुद्धि में ग्रहण लग गया था, ये ग्रहण अब हटेगा। अब वो उल्टे पैर वापस आएंगे और माता पिता के पैर छूकर माफी मांगेंगे, कहेंगे गलती हो गई, माफ कर दो। तो कहते हैं अगर कोई व्यक्ति सुबह का भूला शाम को घर वापस आ जाए तो उसे माफ कर देना चाहिए। प्रेम में सफलता, सप्तम दृष्टि गुरु की वैवाहिक जीवन पे होगी तो पति पत्नी लड़ रहे हैं, सुबह शाम एक दूसरे की शक्ल नहीं देख रहे हैं, इधर उधर चक्कर चल रहा है। अब ये सब खत्म हो जाएगा। मन में ये भाव आएगा हम गलत कर रहे हैं, राहु ये सब करवा रहे थे, क्योंकि राहु तो छलिया है, छलिया, मन कभी इधर तो कभी उधर। अब आप कहेंगे नहीं मुझे तो वफादारी चाहिए, मुझे तो सिर्फ अपनी पत्नी का प्यार चाहिए, पति का प्यार चाहिए, हम भटक गए थे, कान पकड़ के माफ़ी मांगेंगे और सही रास्ते पे आ जाएंगे, घर वाले भी माफ़ कर देंगे और घर में प्यार मोहब्बत हो जाएगी। राहु केतु आपका जो बिगाड़ रहे थे ना, अब वो बिगड़ना बंद हो गया है। आप जो भटक रहे थे वो भटकना बंद हो गया है। अब आप हिलेंगे नहीं, टिक जाएंगे एक जगह पर। कुंवारे हैं, बहुत अच्छा कमा रहे थे, अच्छी नौकरी थी, लेकिन शादी के लिए तो कोई अच्छी लड़की नहीं मिल रही, लड़का नहीं मिल रहा, सब कुछ मिल रहा है तो किसी ना किसी बात पे आकर बात नहीं बन रही। अब ऐसा नहीं होगा, अब योग्य जीवन साथी मिलेगा, योग्य परिवार मिलेगा। अब मन की इच्छाएं पूरी होंगी। कुछ इच्छाएं इंसान मुंह से नहीं बोल पाता, वो मन में रखता है, तो मन की इच्छाएं पूरी होंगी। भाग्य से समय बदलेगा। ये दीपावली में माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद मिल रहा है, भगवान गणेश का आशीर्वाद मिल रहा है, कुबेर देवता की चाबी चल गई है, अब, अब ताला खुल गया है सफलता का। कुंवारे शादीशुदा जीवन का आनंद जल्दी लेंगे। अब गुरु जहर से मुक्ति पा चुके हैं, अब अमृत वर्षा होगी। नौकरी में प्रमोशन, व्यापार में तरक्की, व्यापार का बड़ा होना, उच्च पदों पर बैठना, बड़ी फैक्ट्री के मालिक बनना, शान और शौकत के मालिक बनना। तीस वर्ष के बाद शनि यहाँ आए, बारह वर्ष के बाद राहु यहाँ पर आए, अट्ठारह महीने के बाद राहु केतु यहाँ पर आए। तो कुछ आए हैं तो कुछ देने आए हैं, लेने नहीं आए हैं। अब किसी की बातों में आकर आप फैसले नहीं लेंगे, अपनी बुद्धि का प्रयोग करेंगे। दूसरों ने जो ठगना था ठग लिया, अब नहीं ठगे जाएंगे। अब राहु बारहवें घर में है तो राहु बार बारहवें घर में क्या करेंगे? यात्रा कराएंगे, धर्म से जुड़ी हुई यात्रा करा सकते हैं। राहु धार्मिक चीजों पे खर्चे करा सकते हैं और अगर संभल कर नहीं चले तो एक्सीडेंट भी करा सकते हैं। अब आप जो कमाएं उसमें से कुछ हिस्सा धर्म में भी लगाएं। आप जो कमाएं उसको सही जगह पे इन्वेस्ट करें। आप बिजनेसमैन हैं तो आप अपने बिजनेस को बढ़ाने की सोचें। अब ये समय है 2025 तक अपने आप को बड़ा करने का। और अगर आप नौकरी में हैं तो जाहिर सी बात है कि आप अपने पैसे को सही जगह पर जमीन में, सोने में, म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करें ताकि वो 2025, 26, 27 और 30 और आगे जाकर थोड़ा सा पैसा बड़ी रकम में बदल जाए। ये ध्यान रखिएगा आप लोग। अब शत्रु जो जाल बिछा रहे थे, अब आप उस जाल को काट देंगे। अब आप शत्रु पर नजर रखेंगे, खर्चों पर नियंत्रण रखने की आवश्यकता होगी। अब आपके नीचे जो नौकर चाकर काम करते हैं, थोड़ी सी नजर उन पर भी रखिएगा। हाँ, एक बात मैं आपको यहाँ पे बता देता हूं, आपके साथ सब अच्छा होगा, बस एक चीज अच्छी नहीं होगी, वो ये कि आप जितनी लोगों की भलाई करेंगे उतनी गालियां खाएंगे। कर भला हो भला, ऐसा आपके साथ नहीं होगा। आप दूसरे का भला करेंगे, दूसरा कहेगा, वो दूसरा कुछ कहेगा ही नहीं, आपको थैंक यू तक नहीं बोलेगा। लेकिन अगर आपके पास है तो दूसरे का भला करते रहिए। इंसान थैंक यू बोले या ना बोले, लेकिन ग्रह जब आपको थैंक यू बोल देंगे और आशीर्वाद दे देंगे तो फिर आप राजा बन जाएंगे। तो अब एक लंबे समय से जो परेशानियां थी ना, वो जैसे ही दीपावली का दीपक जलेगा और उसका प्रकाश चारों तरफ फैलेगा, ऐसे ही आपके जीवन में भी प्रकाश फैलेगा। माँ लक्ष्मी साक्षात आपको दर्शन देंगी। अब ऐसा मत सोचिएगा कि चार तारीख आएगी, तीन तारीख आएगी तो माँ लक्ष्मी आपके घर में बैंक के दरवाजे खोल देंगी, ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। ये सबको धीमे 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 अच्छा होता हुआ आपको दिखाई पड़ेगा। अब महसूस होगा, दिल से, दिमाग से आप कहेंगे yes now I am feeling better.
अब अच्छा हो रहा है, अब टेंशन नहीं है, अब रात को नींद अच्छी आ रही है, अब बिजनेस में फायदा दिख रहा है। शनिदेव प्रॉफिट भाव में बैठे हैं, शनिदेव प्रॉफिट के भाव में बैठे हैं, तो शनि को और मजबूत बनाने के लिए बुध का उपाय करिए। बुध का उपाय क्या है? गणेश भगवान की उपासना जरूर करिएगा, आपको और ज्यादा लाभ मिलेंगे। धर्म से जुड़ जाइए और अपने कर्म को मजबूत बना लीजिए, ये दीपावली मंगलमय हो जाएगी। आनंद में डूब जाइए। समय आपका अब शुरू हो चुका है, अब उल्टी गिनती गिनना शुरू करिए। 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, स्टार्ट। अगर आपकी जन्म कुंडली में सितारे अच्छे हैं तो आप अच्छे हैं, सितारे कमजोर हैं तो अभी इन्हीं नंबरों पे फोन करिए और अपनी अपॉइंटमेंट बुक कराइए, क्योंकि आपकी जन्म कुंडली का मजबूत होना उतना ही आवश्यक है जितना सितारों का मजबूत होना। सितारे ही आपको सब कुछ देंगे और जन्म कुंडली में सितारे ही बैठे होते हैं। उन्हीं सितारों को जब आप मजबूत बना लेंगे तो ब्रह्मांड की सारी खुशियां आपकी दीवानी बन जाएंगी। फोन मिलाइए और अपनी जन्म कुंडली की जांच कराइए और सही रत्न, सही उपाय करिए और आगे बढ़िए। नमस्कार।